सो आज इस वीडियो में मैं आप सभी को मूंगफली के बारे में बताने वाला हूं और मैं आप सभी को बता दूं कि जो मूंगफली है उसमें जो तीन तरीके के जो न्यूट्रिएंट प्रेजेंट है, प्रोटीन, फैट, फाइबर, यही तीनों न्यूट्रिएंट मिल करके हमारे शरीर में हमें सबसे ज़्यादा फायदा जो है वो देते हैं। तकरीबन 100 ग्राम मूंगफली पर अगर मैं सिर्फ प्रोटीन की बात करूं तो 25.8 ग्राम इसमें प्रोटीन प्रेजेंट है। अगर मैं फैट की बात करूं तो 49.2 ग्राम इसमें फैट प्रेजेंट है और अगर मैं फाइबर की बात करूं तो 8.5 ग्राम इसमें फाइबर प्रेजेंट है। और यहाँ तक कि मूंगफली में वैसे शुगर भी प्रेजेंट है, तकरीबन 4.7 ग्राम मूंगफली में शुगर प्रेजेंट है। तो आप सभी के मन में अब एक ही सवाल आ रहा होगा कि जितने भी डायबिटीज़ पेशेंट है, क्या आप सभी लोग मूंगफली का सेवन कर सकते हैं या फिर नहीं? तो सबसे पहले मैं यही बता देता हूँ। तो देखिए, जितने भी शुगर के मरीज हैं आप सभी लोग मूंगफली का सेवन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि मूंगफली का जो ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वो काफ़ी कम है, जिसकी वजह से आपको नुकसान नहीं करता है। और यहाँ तक कि इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि मूंगफली का सेवन आपको कब करना चाहिए, कितना करना चाहिए और मूंगफली खाने का सही तरीका क्या है। तो अगर आप मूंगफली खा करके अपने शरीर को ढेर सारे फायदे पहुंचाना चाहते हैं और अपने शरीर को हेल्दी और फिट रखना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। मैं आप सभी को यकीन के साथ कह सकता हूं कि आप इन फायदों को सुन करके सच में हैरान होने वाले हैं। तो चलिए बिना देरी किए फटाफट जानते हैं mungfali khane ke fayde के बारे में। तो मूंगफली खाने से हमारा जो हार्ट है वो हेल्दी रहता है। देखिए, मूंगफली में जो दो फैट प्रेजेंट है, पॉली अनसैचुरेटेड और मोनो अनसैचुरेटेड, ये दोनों फैट करते क्या है कि हमारे ब्लड में जो कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ा हुआ है, ये जो फैट है हमारे नसों में जमना स्टार्ट हो जाता है, जिसकी वजह से हार्ट अटैक का खतरा जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। हमारे नसों में जो खून का बहाव है वो अच्छी तरीके से नहीं हो पाता। तो जब आप मूंगफली खाएंगे तो ये जो गंदगी जमी हुई है धीरे धीरे निकलना स्टार्ट हो जाती है। और साथ ही साथ मूंगफली में जो अदर न्यूट्रिएंट प्रेजेंट है, जैसे कि मैग्नीशियम, कॉपर, नियासिन और भी जो कई अदर एंटीऑक्सीडेंट प्रेजेंट है, ये करते हैं क्या है, हमारे हार्ट की फंक्शनिंग को इंप्रूव करने का काम करते हैं, जिससे कि हमारा जो हृदय है वो अच्छी तरीके से काम कर पाता है। हमें इन फ्यूचर हृदय से संबंधित बीमारी होने का जो खतरा वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। और आज की डेट में आप सभी जैसे जानते हैं कि हार्ट से रिलेटेड बीमारी के केसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगे, तो आप मूंगफली खा करके अपने हार्ट को हेल्दी और फिट रख सकते हैं। मूंगफली का सेवन करने से आपका जो लीवर है वो भी हेल्दी रहता है। और ये बात मैं अपनी मर्जी से नहीं कह रहा, यहाँ पर आपको काफ़ी सारी ऑब्जर्वेशनल स्टडी दिखा रहा हूँ, जहाँ पर साइंटिस्ट ने ये नोटिस किया कि आप जरूरी नहीं है मूंगफली का ही सेवन करें, आप मूंगफली के अलावा जो बादामगिरी है, काजू है और भी अन्य जो ड्राई फ्रूट्स अगर आप उनका सेवन करते हैं तो इससे आप लीवर से संबंधित बीमारी होने का जो खतरा है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। आजकल लीवर में इन्फेक्शन होने के केसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लगे हैं, लीवर में सूजन हो जाता है, फैटी लीवर आजकल काफ़ी सारे लोगों में देखने को मिलता है। तो आप मूंगफली का सेवन करके अपने लीवर को भी हेल्दी और फिट रख सकते हैं। मूंगफली का सेवन करने से पित्त की थैली में भी पथरी नहीं होता है और ज़्यादातर पित्त की थैली में जो पथरी है वो लेडीज़ों को होता है। तो आप लोग मूंगफली का सेवन जरूर करें। इससे होगा क्या कि मूंगफली में जो मैग्नीशियम और जो हेल्दी फाइबर प्रेजेंट है, इससे कभी भी पित्त की थैली में पथरी जो है वो नहीं होता है। और ये बात ऑब्जर्वेशनल स्टडी में साइंटिस्ट ने देखा था। और यहाँ तक कि मूंगफली में जो हेल्दी माइक्रो न्यूट्रिएंट प्रेजेंट है, इसकी वजह से पेट से संबंधित बीमारी होने का जो खतरा है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है।
मूंगफली का सेवन करने से हमारे बालों के लिए और हमारे स्किन के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फायदा करता है। आजकल लोगों में बाल झड़ने की समस्या, बाल टूटने की समस्या काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है, स्किन जो है वो ड्राई रहती है और ऐसा इसलिए होता है ज़्यादातर क्योंकि आपके शरीर में विटामिन ई की कमी है। तो अगर आप मूंगफली का सेवन करते हैं तो मूंगफली में विटामिन ई की जो मात्रा वो काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है, जिससे कि आपके बाल अगर टूट रहे हैं, स्किन ड्राई रहती है, तो इन सारी केसेस में मूंगफली आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा करता है। और यहाँ तक कि मूंगफली का सेवन करने से आप जो है कैंसर जैसी बड़ी बीमारी से भी बच पाते हैं। मूंगफली में कई ऐसे न्यूट्रिएंट प्रेजेंट है जिसकी वजह से आपकी बॉडी में अगर कैंसर सेल्स की ग्रोथ हो रही है तो वही स्टॉप हो जाती है, ब्लॉक होती है, जिससे कि आप कई बड़े कैंसर से बच पाते हैं, जैसे कि आपको स्टोमक कैंसर, कोलन कैंसर, ये सभी कैंसर से मूंगफली जो है हमें बचाता है। और यहाँ तक कि मूंगफली का सेवन करने से आपके शरीर में जो अंदर ही अंदर सूजन हो रही है उस सूजन को भी धीरे धीरे कम करता है, क्योंकि मूंगफली में जो फाइबर की मात्रा वो काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है, तकरीबन 8.5 ग्राम इसमें फाइबर प्रेजेंट है, जिसकी वजह से आपको पेट से रिलेटेड भी समस्या नहीं होती है। और आजकल पेट से रिलेटेड समस्या जो काफ़ी ज़्यादा लोगों में देखने को मिलती है, लोगों का सही तरीके से पेट साफ नहीं हो पाता, एसिडिटी काफ़ी ज़्यादा रहती है, पेट में हल्का हल्का दर्द रहता है, उल्टी जैसा मन रहता है, तो आप मूंगफली का सेवन करके इन सारी प्रॉब्लम को भी ठीक कर सकते हैं। और मूंगफली का सेवन करने से आपके जो सेल्स है वो भी रिपेयर होते हैं और बॉडी बिल्डिंग में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है, क्योंकि मूंगफली में प्रोटीन की मात्रा बहुत ही ज़्यादा अच्छी प्रेजेंट है और specially plant based protein present है, जिससे कि सेल्स रिपेयरिंग में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। और मूंगफली जो है रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा माना जाता है। ये जो है सेमन क्वालिटी को, टेस्टोस्टेरोन लेवल को इंप्रूव करने का काम करता है और यहाँ तक कि ये जो है वेट मैनेजमेंट में हमें काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। कई लोगों को ऐसा लगता है कि मूंगफली का सेवन करने से वजन जो है वो बढ़ता है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। जब आप मूंगफली का सेवन करेंगे तो आपका जो वजन है वो कंट्रोल में रहेगा, ना ही आपका वजन ज़्यादा बढ़ेगा और ना ही आपका वजन कम में रहेगा। बिल्कुल आपको हेल्दी और फिट रखने में मूंगफली जो है बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। तो मूंगफली के इतने सारे फायदे मैंने आपको बता दिए। अब बात कर लेते हैं कि मूंगफली का सेवन आपको कब करना चाहिए, कितना करना चाहिए और मूंगफली खाने का सही तरीका क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि मूंगफली का सेवन आपको कब करना चाहिए। तो देखिए, मूंगफली का सेवन आपको सुबह सुबह जब आप ब्रेकफास्ट कर रहे हैं उसके साथ ही आपको करना चाहिए, तभी आपको सबसे ज़्यादा फायदा मिलेगा। तो जब आप नाश्ता कर रहे हैं, नाश्ता में आप कुछ भी हेल्दी चीज़ें खा रहे हैं, उसके साथ साथ आप मूंगफली का सेवन साथ में जरूर करें। दूसरे पॉइंट की बात करूँ कि मूंगफली का सेवन आपको कितना करना चाहिए, तो आप जो मुट्ठी भर मूंगफली का सेवन कर सकते हैं, यानी तकरीबन पच्चीस ग्राम के आसपास आप जो है मूंगफली का सेवन कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तीसरे पॉइंट की बात करूं कि आपको किस तरीके से मूंगफली का सेवन करना चाहिए, तो आपको पूरी रात भर आप जो है मुट्ठी भर मूंगफली जो है पानी में भिगो दीजिए और सुबह उठ करके आप जो है नाश्ते के साथ जिस तरीके से आपको बताया आप उस टाइम पर मूंगफली का सेवन करें, तभी आपको सबसे ज़्यादा फायदा देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर बात आती है कि आपको सुबह सुबह सेवन करने में दिक्कत हो रही है, आप इस तरीके से सेवन नहीं कर पाते, तो आप जो है पूरे दिन भर में कभी भी सेवन कर सकते हैं, लेकिन शाम होने से पहले आप मूंगफली का सेवन कर लें। बाकी जो जिम जाते हैं वो लोग तो अपनी डाइट को जिस तरीके से फॉलो कर रहे हैं आप लोग वैसे ही फॉलो करते रहें। तो आप इस तरीके से जैसा मैंने आपको बताया आप लोग मूंगफली का सेवन वैसे करें, आपको सबसे ज़्यादा फायदा देखने को मिलेगा। बाकी मूंगफली खाने से पहले आपको कुछ ज़रूरी बातों के बारे में भी पता होना चाहिए। तो यहाँ पर सिर्फ तीन पॉइंट है। सबसे पहला पॉइंट ये, अगर आपको कोई एलर्जी है तो आपको मूंगफली को अपनी डाइट में ऐड करने से पहले अपने डॉक्टर से एक बार जरूर कॉन्टैक्ट करें।
दूसरा पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है कि अगर आपका कोई ट्रीटमेंट चल रहा है रेगुलर बेसिस पर, अगर आप कोई दवाई वगैरह ले रहे हैं, तब भी आपको मूंगफली को अपनी डाइट में ऐड करने से पहले अपने डॉक्टर को एक बार जरूर पूछना है। तीसरा पॉइंट आपको ये ध्यान रखना है कि मूंगफली का सेवन आपको ज़रूरत से ज़्यादा नहीं करना है, आप मुट्ठी भर से ज़्यादा मूंगफली का सेवन ना करें। अगर आपने ज़्यादा सेवन किया तो आपको पेट से रिलेटेड समस्या देखने को मिल सकती है, इसलिए आप 25 ग्राम के आसपास ही मूंगफली का सेवन करें। बाकी जो जिम जा रहे हैं आप लोग अपनी डाइट के हिसाब से क्वांटिटी जो है वो डिसाइड कर सकते हैं। बाकी आप सभी लोग मूंगफली का सेवन कर सकते हैं। आप सभी को जितने भी फायदे मैंने आपको बताए हैं सारे फायदे आपको मिलेंगे। उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। आप मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना कि आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी। फिलहाल के लिए आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much watching this video. बहुत बहुत धन्यवाद।